रम्रम जी फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब और यह ब्लाउज दिजाइन एकदम सिंपल तरीके से हम बनाएंगे और बिना कैनवास पट्टी के तो मेजरमेंट इसका कैसे है कि जो लैंद है वो 15 इंच लिए मैंने और तयार हमको 14 इंच रखनी है बाकी का आप सब देखी रहे हैं इसी तरह से हम मेजरमेंट रखकर ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो यह अपना अस्तर का कपड़ा है और मैंने साथ इंच इसका सोल्डर लिया है और साड़े साथ इंच मैंने इस तरह से इसकी आरमोल के लिया है और सीधा एक लाइन खीच कर और आदी इंच अंदर की 4.3 लिया है और चोड़ाई में और आदा इंच हम सॉल्डर स्लॉप कर देंगे और इस तरह से मैं लूंगी साड़े 11 इंच पर और नीचे भी हम 4.3 की ही लंबाई रखेंगे इस तरह से निसान लगा लेंगे एक सीधी से करके 4.3 और एक बॉक्स जैसा बना लेंगे अब उपर से मैं ले रही हूं साड़े तीन इंच और फिर वन इंच पर रखेंगे और एक सीधी ऐसे लाइन खीच देंगे अब बाकी का जितना भी बच आएगा न हमारा उसका हम आफ कर लेंगे और पॉइंट सेवन फाइफ मैं इस तरह बार की तरफ रख कर और पहले यहां पर एक बॉट नेक जैसा शेप देंगे हम इस तरह ऐसे और यहां पर हम एक सरकल जैसा देंगे इस तरह ऐसे और यह मैंने अस्तर पर कटिंग किया है अगर आप मैं पोटली बटन से आपको डिजान बताऊंगे तो आपको में फैब्रिक पे पहले कटिंग करनी पड़ेगी और आपको पोटली बटन नहीं लगाने तो आप अस्तर पर कटिंग करें तो यह मैंने में फैब्रिक पर भी इस तरह से सेम निसान पहले ही लगा लिए और बीच में से भी इस तरह से कटिंग करते हुए और जो यह सरकल जैसा हमने बनाया था इसको भी हम कट कर लेंगे इस सेम वही मैजरमेंट है जो मैंने अभी आपको बताया और यहां से भी बीच में से हम कट कर लेंगे अब इसके दो पीस हो गए है तो यह कुछ पोटली बटन्स मैंने पहले ही बना लिए थे और अब मैं आपको बना कर बताती हूँ कैसे बनाते हैं तो यह मैंने थर्मा कोल की जो बोल होती है न वो ले लिए और इस तरह से करके और इस तरह से राउंड राउंड हम इसके उपर धागा लपीट देंगे टाइट सा तो हमारे बटन्स बनकर रेड़ी है अगर आपके पास थर्मा कोल की बोल हो तो आपको यह कपड़े की चोटी-चोटी कत्रान ले ले वो भरकर भी बना सकते हैं हैं तो अब इसमें एक फैबरिक हम अठा देंगे है यह इस तरह से था 15 ऑठ चीए और यह फैबरिक की सीधी साइड है और एक एंच पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे उपर हम तोड़ा सलाई का चोड़ antic फिर करेंगे तो यह सीधी साइड़ और अंदर की तरफ पोटली बटन का फेस रहेगा और एकदम किनारी पर अब हम सिलाई लगाएंगे और आराम से धीरे धीरे लगाई यहां पर तोड़ा जल्द बाजी नाग रहे तार एकदम इसके किनारी पर लगाएं इससे एकदम फिनिसिंग से आएंगे हमारे और यह बनकर भी बहुत ही सुन्दर लगता है डिजाएन भी दिखने में थोड़ा हाड है लेकिन आप बनाएंगे तो एकदम सिंपल ही है और इस तरह से में सारे बटन्स जो हमने बनाएं वो लगा लूँगी देखे इसी तरह हम जो दोनों पार्ट है उस पर लगा लेंगे पहले पल्ले पर लगा लिए मैंने अब इसी तरह है एक एक इंच की दूरी पर निसान लगा कर मैं इस पर भी लगा लूँगी और यह सीधी साइड है आप यह दिहान रखें और अंदर की साइड इनका फेस रहेगा अगर आपको मैं यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज अपने फ्रेंड्स फैमली के साथ शेयर करें और लाइक करें और कमेंट्स भी करें आप क्या आपको कैसा लगा यह हमने बटन्स लगा लिए है और अब इसके उपर हम अस्तर रखेंगे और अच्छे से फिक्स करके और पिंस लगा लेंगे ताकि हिली नहीं जब हम सिलाई लगाएंगे ना तो यह मैंने कर लिए और अब यह इसका उल्टी साइड देखिए और जो सिलाई आई थी ना उसी सिलाई के उपर-उपर हमको सिलाई लगानी और नीचे तक लेकिए आना है अस्तर हमने सीधी साइडी रखा था और अब यह जो सिलाई थी उसके उपर-उपर से हम सिलाई लगाएंगे और प्लीज मेरे चैनल को भी सस्क्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें आप और इस तरह से हम सिलाई के उपर लाते हुए और यहां पर मैं एक लूप लगाऊंगी जो डोरी मैंने पहले बना ली थी और इसमें जो हम बटन्स लगाएंगे न तो उसके लिए मैंने यह यहां पर हम लगाएंगे यह मुझे थोड़ी बड़ी लग रही तो इसको हम थोड़ा कट कर लेते हैं और इसके अंदर ऐसे करके और अब हम सिलाई लगा देंगे तो यह एक दम अच्छे से लग जाएगी और यह बाहर भी नहीं दिखेगी और सुन्दर लगेगी अब हम इसके चारो तरफ भी अनदर कर दें और एक पर की स्लाई मारजन रखते हुए और हम पूरे पर च्लाई लगा देंगे यह देंगी मैंने लगा ली है और अब इसका जो भी एक्सट्रा कपडा है व अब हम कट कर लेगे कपड़ा ध्यान से कट करें सिलाई नहीं कट करें और अब हम इसको भी कट कर लेंगे और जो पोटली बटन्स का जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा होगा आप वो भी कट कर लें ताकि बहुत ही सुन्दर बनकर तयार होगा और आब हम इसमें ऐसे कट लगा देंगे तक ज़र पलफड़ेंगे पाल्रेश कम आफ ये यह लिय। इसको भाल dopo Day जाएे और इसके उपर आप एक बर परेश कर लेंगे तो और भी अच्छे से बैठ जाए गई तो भी यह बहुत ही सुन्दर लगेगा और अमारा पक्का काम हो जाएगा इससे इस तरह से आप करें और अब मैं इसके उपर की टॉप वाली स्लाई भी लगा दूँगी स्लाई देरे देरे लगाएं ताकि अच्छे से फिनिसिंग से आए आपको और किस तरह के डिजैन चाहिए आप मुझे कमेंट्स करके बताएं तो मैं वह वीडियो बनाने की पूरी कोसिस करूँगी और इस तरह से हम इसके उपर स्लाई लगा देंगे और इसी तरह से मैं इसका जो दूसरा पार्ट है वह भी त्यार कर लूँगी यह देखिए यह बनकर रेडी है और एकदम फिनिसिंग से हमारा सब आया है सिलाई भी और इसी तरह से अब मैं इस दूसरा पार्ट भी कर लूँगी यह तो मैंने इसकी भी कर लिये और आप बैक साइड से देखिए एकदम फिनिसिंग से आई है हमारी सिलाई यह इसका फ्रेंट साइड है और यह बनकर हमारा रेडी है यहां पे हम एक बटन लगा लेंगे और इस तरह से कुछ इसका लुक आएगा तो कितना प्यार डी जैन बनकर रेडी हो है यह मेरा फ्रेंट साइड है इसमें मैंने कप्स लगा है और इस तरह से इसका कुछ फाइनल लुक है तो राम राम जी फ्रेंट्स मिलते हैं एक नई वीडियो में